और भार बैनों क्या हाल चाल है यार बहुत बतस्वागे थे उनका जोज मेरे चैनल में पहली बार आए है यार एक काम करो चैनल के बार जाओ सब्सक्राइब करो खिंडी बजाओ और अंदर आ जाओ और जो मेरे चैनल में पहले भी आ चुके हैं यार इसे तो अपना है चाल समझो इस वीडियो में बात करने वाले एक्सपेक्टेड मार्क्स वर्सस परसेंटाइल वर्सस रैंक के बारे में वर्सस परसेंटाइल वीडियो मैं पिशले दो दिन से रिसार्ट को था काफी सारे मैंने फैक्टर्स इसमें यूस किया है जो फैक्टर्स इस चीज को डिसाइड करने वाले वो है कि इस बार आपको ज्यादा ताइम मिलता है प्रेइर करने के लिए टरल्ग आलों पिन तन पिर श्टने लाट आपका जैएमें होने वाला था बोर्ट के बार मोट के बाद आपको जनलिया Ample Amount ऑफ समिसेंट संवर्स के बाद आप को ब契द क्णिंघ कोरक उप मन Tut सब्सक्राइब करेक्ट फिर दो पाइड जादा पहुता है वाइप को पर एक्समेंट गज़के आपका जब जैना प्रिपल आइटीज्ट गाइटी जिए जी जादा टाइम मिला पेपर के लेवल भी उतना ही ए उसके अलावा इस बाए लोगों के पास जादा एक्सपोजर ने जेए मेन को लेगे, for example, last time आपका जब जेए मेन हो आथा, बहुत है लोगा वो पहला जेए मेन था, ठीक है, except the droppers, but this time they are well prepared, उनको पता है कैसे level के question वो expect कर सकते है, उनके पास NTA अभियास आप भी है, practice करने के लिए, जो कि HRD Minister का favorite है, so I guess people are far, far more prepared, मैं जब Excel चालो करूँगा, अब तक वहाँ पर देख सकते हो कि एक surge है, जितने भी आपके mark range है, उस पर आपको ज़्यादा marks पे same percentile मिलने वाली as compared to your January session, ठीक है, so यार इस वीडियो को like दे रहना and please do support, so यार आज हम यहाँ पर देखने वाले expected J main marks versus percentile versus rank for your next J main session, आपका first J main session हो चुक ठीक है, obviously it's the best of two, अगर आप एक में बहुत गंदा करते हो, दूसरे में बहुत अच्छा करते हो, so obviously आपका जो अच्छा वाला score है, वही मानने जाएगा, जो गंदा वाला score अच्छी कोई value नहीं रहेंगे, ठीक है, so in this way we are going to discuss the percentile ranges in 0.1 difference from 100 to 99 and with 1 difference from 99 to 92, 92 प्यों यार 92, basically अगर आपके rank 72,000 के आसपास है, तब यह आपको कोई चीज मिल सकते है, for example आपका home state का IT, और home state का triple IT, और उसके बाद कुछ में मिलना आपके लिए काफिसादा difficult हो जाएगा, ठीक है, पहले देख लेते है, mark range from 275 to 300, उसमें आपके expert percentile बन सकते है, 99.9 के आसपास, 267 से लेक percentile of 99.6, 245 to 253, you can expect a percentile of 99.5, 99.4 के लिए आप लोग expect कर सकते हो, a mark range from 238 to 245, 229 से लेके 238 में आप expect कर से लेके 99.3, 99.2 के लिए आप expect कर से लेके 229, अब 212 से लेकर, अगर आपके 220 नमबर आते है, you can expect a percentile of 99.1, और जो एक legendary mark होता है, that is 99 percentile, उसके लिए अगर आपके marks आ रहे है, 205 से लेके 212 के वीच में, ठीक है, so you can expect a rank between 99 to 99.1, ओके, यह बात होगी 0.1 के difference में, ठीक हम बात करने वाले हैं, सीधा 1 percentile के difference में, अब मैंने आपके rank expected का भी एक column देखे रखे, आप उस काल्कुलेट कैसे कर होगे, मैंने यहाँ पे मान के रहेगी 9 lakh people are giving the BE or BTEC examination of J-Main, ठीक है, आपके J-Main के 2 paper होते है, that is the first one is for architecture and the second one is for your BE or BTEC examination, मैं यह सिर्फ और सिर्फ BE or BTEC के लिए लिए लिख रहा हू, 9 lakh से जादा बच्चों ने भरा हुआ है, but I am expecting कि only 9 lakh people will turn in this COVID situation for giving this J-Main examination, okay, अगर बात में अगर अगर अभी J-Main होता है, उस हिसाब से मुझे रहता है कि 9 lakh से लोग turn up होने वाले है amidst this pandemic situation, okay, तो आपका जो percentile है यहाँ पे, है ना, आप उससे rank expected में catch जाता है, for example, अगर आपके percentile 99.90 ठीक है, उसको 100 से minus को, यानि आपका आया 0.1, okay, 0.1 के साद आपको क्या करना है 0.1 को डिवाइड करो 100 से, उसको multiply कर दो, 9 lakh से आपको मिल जाएगी अपनी expected rank, okay, so मैंने corresponding इन सब को लेके, इनका corresponding percentile को लेके सारे rank expected निकाल दीए, ठीक है, अब बात करते हैं 98 percentile के लिए, 98 percentile के लिए, you need approximately 184 to 205 marks, अगर आप इनके बीच मिला सकते हैं, यहाँ expected percentile between 98 to 99, ठ अगर 97 के आसपास आपको percentile चाहिए, 97 से लेके 98 के बीच में, so you can expect a score of 169 to 184 to score in the next game, ठीक है, अगर आप लाड़ो 157 से लेके 169 के बीच में, okay, आप expect कर सकते हो a percentile between 96 to 97, okay, अगर आप 95 to 96 को लेके बात करोगे, 95 से लेके 96 अगर आप देख रहे हो, you have to score between 146 to 157, अगर आप 138 से लेके 146 के बीच में, score कर रहे, you can expect a percentile of 94, 93 के लिए expect a mark between 132 to 138 and lastly between 123 to 130, you can expect a percentile of 92, okay, so यार ये सारी चीज़े थे, हम यहाँ आप है mark range versus percentile versus rank expected देख चुके है, please इसका a screenshot लेलो और उससे साब से महनद करो, plus minus 10 का a principle rule होता है, उससे साब से चेक कर सकते हो, for example, अगर आप आपका paper, आपका anti-abhiyaas के 1,2,3,4,5 paper जैसा आ गया, ठीक है, अब इसमें से plus 5 या फिर plus 10 के असपास कर सकते हो, और आपका paper थोड़ा बहुत difficult आ गया, अभी जो anti-abhiyaas के papers बने है, वो थोड़े बहुत difficult आ रहे है, आप उसे आप से इस percentile से, जो corresponding mark range है, उसमें minus 5 या फिर लास्स टाइम बेकर आप देखोगे, जैमें जैनवरी से लेके आपका जैमें April session में 30-40 नंबर जादा लाई थी, तब भी same percentile लाई थी, I am expecting the same thing this time also, क्योंकि लास्स टाइम के थोड़ा easy paper बन गा था, आपका जैमें का April session था उसमें, अगर इस बार same level का paper आया, 30-40 ही बने ह अब भी paper का भी थोड़ा compensate करेगा, for the added time that you have been given by this corona pandemic situation, okay, so this is it from my side, सामें आ गया, अब सब सल लेने का, अलविदा